नमस्ते दोस्तों, well electrical and instrumentation engineering channel को आप सभी को सुस्वागत है। यहाँ पर हमने Transformer fittings के बारे में जानेंगे। ये पूरा वीडियो देखने के बाद आपको फॉलोइंग Transformer का फिटिंग जो है वो आपको उसका बारे में इंफॉर्मेशन मालूम हो जाएगा। यहाँ पे मैं चौदह Transformer fittings बताए हुआ ऑन स्क्रीन पर, आप एक एक स्टडी कीजिए और नेक्स्ट स्लाइड को हम अभी जाएंगे। ये पहला स्लाइड में पहला फिटिंग हम जानेंगे rating and terminal marking plate. इसको हम ये भी कह सकता है R N D plate. R N D plate का फुल फॉर्म होता है Rating and Drawing Plate. ये प्लेट में होता है, ये प्लेट होता है नॉन करोसिव मेटल प्लेट का, और ये प्लेट में इंफॉर्मेशन रह जाता है कि Transformer का rating, voltage ratio, weight, oil quantity, vector group, O L T C detail, basic insulation details और सारा डिटेल्स ये प्लेट में जान सकते हैं। यहाँ पे मैंने स्क्रीन एनक्लोज किया हूँ मेरा प्लांट का जो है आर एन डी प्लेट। आप एक बार एक स्क्रीन देखिए, आपने जो इन्फॉर्मेशन, सारा इन्फॉर्मेशन जो है ये प्लेट में मिलता है। ये प्लेट हर एक Transformer में। अभी हमने नेक्स्ट फिटिंग जानेंगे, वो है Off Circuit Switch. ये क्या होता है, हमारा Transformer का वोल्टेज रेशियो हमने पाने के लिए Off Circuit Switch को हम ऑपरेट करना पड़ता है। यहाँ पे मैंने इन ड्राइंग इनक्लोज किया हुआ है, यहाँ पे देखिए ये इमेज पर मैंने हाईलाइट किया हुआ यहाँ पे Off Circuit Switch है। ये नाम बताता है कि जब Transformer ऑफ रहेगा हम ये स्विच को एडजस्ट कर सकते हैं, ताकि आपका वोल्टेज रेशियो अगर आपका सेकेंडरी साइड आपको 440 वोल्ट चाहिए, अगर आपको 400 वोल्टेज मिल रहा है तो ये Off Circuit Switch से हम ऑपरेट कर सकते हैं। ये Off Circuit Switch हमको क्या होता है, आपको Transformer के इनबिल्ट आता है, और ये ट्रांस Off Circuit Switch क्या होता है, इसमें लिंक्स प्रोवाइड करता है। Transformer के अंदर लिंक्स जो प्रोवाइड करता है उसको क्या करते हैं, उसमें एक एक्सेसिबल डोर रहता है, और एक्सेसिबल डोर से हम Off Circuit Switch का पोजीशन जान सकता है। और जब भी हम एक्सेसिबल डोर हम खोलते हैं ना, वहाँ पे ऑयल जो रहता है उसको ऑयल का लेवल एक्सेसिबल डोर से थोड़ा नीचे लेना पड़ेगा, तब हम एक्सेसिबल डोर निकालना है। और पहले हमने Transformer का सप्लाई भी निकालना है, उसके बाद वो लिंक्स को एडजस्ट करना है एज पर ड्राइंग मेंशन किया रहता है आपका आर एन डी प्लेट में, वैसा हमने उसको एडजस्ट भी कर सकता है, लिंक्स को एडजस्ट कर सकते हैं। ये दिख करके हमने जो रिक्वायर्ड वोल्टेज रेशियो है उसको हम पा सकते हैं ये ऑफ सर्किट। नेक्स्ट फिटिंग हम जानेंगे Earthing Terminal के बारे में। हर एक Transformer जो है उसमें दो या चार Earthing Terminal मिलता है। हमारा ये जो Transformer मैंने फोटो में इनक्लोज किया हो इसमें दो Earthing Terminal इनबिल्ट आया है। Earthing Terminal का ज़रूरत क्या है और रीज़न क्या है Earthing Terminal लगाने से, ये आप जानिए। ये हर एक Transformer में कोर लैमिनेशन assembly जो होता है वो कोर लैमिनेशन assembly क्या होता है, कोर लैमिनेशन फ्रेम के साथ कनेक्ट रहता है। जो कोर लैमिनेशन फ्रेम को लाइव सप्लाई कभी भी जाता रहता है, वो कभी भी चांसेस रहता है कि थ्रू ऑयल ऑयल डिटोरिएट होने से, नहीं तो कुछ अर्थ फॉल्ट होने से वहाँ से Transformer का बॉडी को करंट पास हो सकता है। इसको हम अवॉइड करने के लिए Transformer बॉडी को हम अर्थिंग करना पड़ता है। फॉर सेफर साइड Transformer को दो Earthing Terminal दे, दे, दे सकता है। यहाँ पे मैंने जो एनक्लोज किया वो फोटो में आप देखिए, ये Transformer का बॉडी है ना, उसको हमने अर्थिंग टर्मिनल अर्थ ग्राउंड के साथ कैसे कनेक्ट किया है।
अभी हम जानेंगे फोर्थ फिटिंग है, वो है Lifting Lugs. ये Transformer का साइज़ और उसका कैपेसिटी का डिपेंड दो या चार लिफ्टिंग लग Transformer का मैन्युफैक्चरर ने देता है। वो उसका लोकेशन जो रहता है Transformer का साइड पे जो भी रहता है, Transformer के ऊपर भी रह सकता है। आप ये इसको क्या क्यों यूज़ करते हैं, यहाँ पे हमने इमेज एनक्लोज किया हो, यहाँ पे एक क्रेन से Transformer का बॉडी को लिफ्ट किया है। ये Transformer का बॉडी है ऑयल फील्ड बॉडी है, मतलब around four to five ton तक अपने Transformer को बॉडी को उठा सकते हैं थ्रू लिफ्टिंग लग। पूरा जो चार लिफ्टिंग लग या दो लिफ्टिंग, कितना लिफ्टिंग लग देता है एक Transformer, सारा लिफ्टिंग लग को हम एक ही बार यूज़ कर सकते हैं ताकि वो बैलेंस लिफ्टिंग करने। अभी हमारा फिटिंग जानेंगे वॉल से। हर Transformer में वॉल्स लगाया हुआ रहता है। वो वॉल्स ऐसा डिवाइड रहता है कि एक वॉल जो है Transformer का बॉटम रहता है, वो वॉल को हम कहते हैं ड्राइंग कम फिल्टर वॉल। और एक वॉल जो रहता है Transformer का टॉप में रहता है, उस वॉल को हम कहते हैं फिल्टर वॉल। ये इसमें प्लग्स और प्लेट्स लगाया होता है कि क्योंकि Transformer का ऑयल बाहर नहीं आ सके। इसमें दो तरफ का वाल होता है, एक होता है व्हील वाल और एक होता है बटरफ्लाई वाल। ये जो ऊपर का इमेज मैं बताया हूँ ये है व्हील वाल, और एक नीचे का इमेज मैंने बताया हूँ वो है बटरफ्लाई वाल। हम अभी जानेंगे व्हील वाल और बटरफ्लाई वाल कहाँ पे यूज़ होते हैं। ये व्हील वाल जो हमने लगाया होता है इसका पोजीशन रहता है कंजर्वेटर टैंक और मेन टैंक का बीच में, मतलब कंजर्वेटर टैंक और Buchholz Relay जो रहता है उसका बीच में एक वाल लगाया जाता है, उसको कहता है व्हील वाल। और जो बटरफ्लाई वाल जो रहता है, बटरफ्लाई वाल का लोकेशन रहता है और मेन मेन टैंक और रेडिएटर का बीच में, जो डिटैचेबल रेडिएटर मतलब रेडिएटर को हम डिटैच कर सकते हैं Transformer का टैंक से, और इसको कहता है हमने बटरफ्लाई वाल। इसका लोकेशन है, अब जानिए मेन टैंक और डिटैचेबल रेडिएटर का बीच में जो वाल रहता है वो रहता है बटरफ्लाई वाल। हम अभी नेक्स्ट फिटिंग के बारे में जानेंगे, वो है Bushing. हर Transformer का जो वाइंडिंग रहता है वो एक्सटर्नल सर्किट के साथ थ्रू Bushing वो कनेक्ट होता है। यहाँ पे पोजीशन ऑफ द Bushing क्या होता है वो डिफरेंट प्लेस में रहता है। एक Transformer में साइड में रहता है, एक Transformer में ऊपर में रहता है। ये हमारा पोजीशन ऑफ द Bushing रहता है। ये Bushing का जो है दो एंड है, एक एंड जो है अंदर रहेगा, ऑयल का अंदर रहेगा Transformer का टैंक के अंदर, और एक Bushing और एक सब और एक साइड है Bushing का, वो टैंक से ऊपर रहेगा। ये क्या होता है, सूटेबल फास्टनर जो है उसके साथ कनेक्ट रहेगा दोनों ही। एक साइड जो है इंटरनल लीड्स का, एक साइड का Bushing है, नीचे साइड का Bushing है, वो है Transformer का इंटरनल लीड्स वहाँ कनेक्ट होता है। और जो एक्सटर्नल का जो एक्सटर्नल साइड है Bushing का एक्सटर्नल साइड मतलब ऊपर साइड है, वो है आप कंडक्टर, आप केबल या Bus Duct के साथ ऊपर साइड का Bushing का कनेक्टर जो है वो कनेक्ट। अभी मैंने यहाँ पे दिखाया हूँ, ये है Cable Box. ये मेरा साइड का Transformer है। ये Transformer का मैं, मैं, का फोटो मैंने खींच के यहाँ पे आपको बताया हूँ। ये स्क्रीन पे देखिए एच टी और एल टी साइड का Cable Box है।
ये Cable Box से सारा जो Transformer में रहता है। ये के, इस Cable Box का अंदर हमें ये केबल्स डाल सकते हैं, ए पी सी केबल और नहीं तो एक्स एल पी केबल आप यूज़ कर सकते हैं। और ये केबल का बॉक्स में जैसा ग्लैंड रहता है कि उसको सूटेबल एयर क्लियरेंस मिल सके, ताकि केबल टू केबल प्रोटेक्ट करने के लिए एक एयर क्लियरेंस चाहिए, वो इस बॉक्स का अंदर रहता है। और ये जो रहता है ना, ये बॉक्स में आपको डिटैचेबल का प्लेट्स मिलता है, मतलब ये डिटैचेबल प्लेट निकालने से आपको क्या होता है, केबल को आप नहीं बिना निकल के आप Transformer को सर्विस में ले सकते हैं। और आल्सो ये ये बॉक्स में एक फैसिलिटी रहता है कि Earthing Terminal एक प्रोवाइड करता है, क्योंकि आपका जो केबल का जो आर्मर रहता है वो आर्मर को Earthing Terminal के साथ कनेक्ट करो और प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आपका केबल का कुछ फॉल्ट है तो फॉल्ट करंट Earthing Terminal के थ्रू से ग्राउंड को जाएगा। अभी हम जानेंगे Bus Duct और Trunkings का बारे में। यहाँ पे क्या होता है, फ्यू कस्टमर्स जो रहता है उन्होंने केबल नहीं लगाता है Transformer को, ताकि उन लोग Bus Duct के थ्रू से उसको इनकमर नहीं तो उसको स्विच गियर को थ्रू Transformer कनेक्ट करता है। जनरली जो Bus Duct जो रहता है उसको Transformer मैन्युफैक्चर ने सप्लाई नहीं करता है, बल्कि तो Transformer मैन्युफैक्चर जो है उसको सूटेबल अरेंजमेंट कर सकता है कि आपने जो Transformer खरीदा है वहाँ पर Bus Duct लगा सकते हैं, ताकि सूटेबल सूटेबल अरेंजमेंट मतलब ये होता है कि उसमें सूटेबल फ्लैंजेस रहता है, नट बोल्ट्स रहता है, उसको जो डक्ट का केबल का कवर रहता है वो कवर सारे पूरा लगाया हुआ रहता है। यहाँ पे मैंने दो इमेज इनक्लोज किया हुआ है, देखिए जैसा Bus Duct ने Transformer का ऊपर से स्विच गियर को गया है उसको मैं इमेज में इनक्लोज किया हूँ, आप देख सकते हैं। इस स्लाइड में हम जानेंगे Marshalling Box. हमारा Transformer में बहुत तरफ का प्रोटेक्शन डिवाइसेस होता है, वो बहुत जगह पे रहता है। एग्जाम्पल बोलता हूँ मैंने Buchholz Relay, P R V relay और surge surge operating relay, surge oil surge relay, बहुत सारा रिलेस होता है। वो सारे रिले का वायर रहता है एक जगह पे टर्मिनल ब्लॉक में आना है, वो टर्मिनल ब्लॉक रहता है ये बॉक्स पर। इस बॉक्स को हम कहते हैं Marshalling Box. ये बॉक्स क्या करता है, सारे जो प्रोटेक्टिव डिवाइसेस का केबल जो रहता है उसको ये बॉक्स तक ला के आके टर्मिनल बॉक्स में दिया जाता है और वहाँ से स्विच गियर को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। इस बॉक्स में वेदर प्रूफ टर्मिनल बॉक्स कहता है और इसको हम कहते हैं Marshalling Box. इस बॉक्स में हमने दो तरफ का इंडिकेटर देख सकते हैं यहाँ पे बाहर से। देखिए यहाँ पर मैंने इमेज एनक्लोज किया हो, एक तरफ है वाइंडिंग टेम्परेचर इंडिकेटर और एक तरफ है Oil Temperature इंडिकेटर। ये जो दोनों वाइंडिंग टेम्परेचर और Oil Temperature इंडिकेटर है, ये रीडिंग हमको बाहर के ग्लास से देख सकते हैं। और ये बॉक्स को, Marshalling Box को जो रहता है हिंज डोर रहता है, उसमें लॉकिंग फैसिलिटी रहता है ताकि अनऑथराइज पर्सन आके ये लॉक को ओपन ना कर सके, नहीं तो ये बॉक्स को एक्सेस ना कर सके। और ये बॉक्स का ऊपर आप देखिए यहाँ पर एक रेन शेड है और अटैच नीचे तरफ के रहता है डिटैचेबल ग्लैंड प्लेट। टोटल इस बॉक्स को हम Transformer का पार्ट को इस बॉक्स को जान सकता है कि Marshalling Box का नाम से।
अब Transformer का बहुत इंपॉर्टेंट रिले के बारे में जानेंगे। ये भी एक तरफ का फिटिंग है, इस, इसको Buchholz Relay कहा जाता है। ये बहुत प्रोटेक्टिव रिले है और वेरी सेंसिटिव रहता है और ये गैस और ऑयल से ऑपरेट होता है। ये रिले जो रहता है ये कनेक्टेड टू प्रोटेक्टिव डिवाइस, ये प्रोटेक्टिव डिवाइस है और इसको यूज़ करते हैं हमने अलार्म देने के लिए और ट्रिप करने के लिए। जब भी आप Transformer का अंदर फॉल्ट होगा, उसमें गैस कलेक्शन होगा, उस वक्त क्या होगा, इमीडिएटली हमारा रिले जो है अलार्म दे देगा उसका कॉन्टैक्ट का थ्रू से। अगर गैस का कलेक्शन क्वांटिटी ज़्यादा बढ़ने से, अगर सीवियर फॉल्ट होने से और मेन सप्लाई से ट्रिप भी करेगा ये रिले। और ये रिले ऑपरेट होता है तीन रीज़न पर। यहाँ पे तीन रीज़न मैंने मेंशन किया हुआ, आप स्क्रीन पे देखिए। एक तो होता है गैस अक्यूमुलेट होने से, Transformer का कुछ भी फॉल्ट होने से गैस अक्यूमुलेट होता है, उससे एक रिले ऑपरेट होता है। और सेकंड है सर्ज ऑफ ऑयल प्रोड्यूस होने से, क्योंकि Transformer के अंदर severe fault, face to face fault होने से ऑयल सर्ज हो जाएगा, उस वक्त भी ये रिले ऑपरेट होगा। और थर्ड वन है ऑयल लेवल के ऊपर, मतलब ऑयल लेवल जब ऑयल लेवल जब ये रिले कर से नीचे आ जाएगा, मिनिमम लेवल आ जाएगा, तब ये रिले ऑपरेट हो जाएगा। और ये रिले का लोकेशन जो रहता है, मैंने Transformer में लिखा है, वो कंजर्वेटर टैंक और मेन टैंक का बीच में 9.5 डिग्री का अंतर में ये रिले को फिट किया जाता है। यहाँ पे मैंने राउंड करके आपको इंडिकेट करके Buchholz Relay लिखा हो। यहाँ पे ये रिले, रिले का लोकेशन जो रहता है, इसमें दो कॉन्टैक्ट रहता है, दो मर्क्यूरी स्विच रहता है, मतलब दो एनओ कॉन्टैक्ट रहता है। एक मर्क्यूरी स्विच और एनओ कॉन्टैक्ट होता है वो अलार्म के लिए ऊपर वाला, और जो नीचे वाला रहेगा वो ट्रिप के लिए रहेगा। ये, ये रिले जो है हर Transformer में बहुत इंपॉर्टेंट है और हर Transformer में बड़ा लार्ज Transformer जो रहेगा उस Transformer में ये रिले का फिट करना बहुत ज़रूरी है। अभी हमारा अगला फिटिंग है Radiator. ये पहला ये Radiator का पर्पज़ समझेंगे। ये Radiator का पर्पज़ है जो हीट को डिसिपेट करना। हम हीट क्यों जनरेट होता है वो देखेंगे, क्योंकि Transformer के अंदर आयरन लॉस और कॉपर लॉस जो होता है वो दोनों लॉस को मिलकर हम कहते हैं हीट लॉस। हीट लॉस को वजह से यहाँ पे ही क्या होता है, ये टेम्परेचर जनरेट होता है ऑयल पर और वाइंडिंग पर, और इसको हम डिसिपेट करना है बाहर का एनवायरनमेंट के साथ, इसीलिए हम Radiator को यूज़ करते हैं। हमारा Transformer के दो तरफ का Transformer होता है, एक होता है पावर Transformer और एक होता है डिस्ट्रीब्यूशन Transformer पर। ये दोनों Transformer में Radiator लगा हुआ रहता है। इसमें डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है, मतलब पावर Transformer में जो है ना वहाँ पे डिटैचेबल Radiator रहेगा, मतलब ये Radiator को हम कभी भी निकाल सकते हैं और डाल सकते हैं। लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन Transformer लार्ज टाइप नहीं रहेगा, छोटा टाइप रहेगा, इसीलिए वो Radiator का बॉडी जो है Transformer का टैंक के साथ वेल्ड किया रहता है, मतलब फिक्स्ड रहता है। इसमें देखिए Radiator जो भी आपका डिस्ट्रीब्यूशन Transformer को हो या पावर Transformer को हो, इसमें दो तरफ से क्लीन करना पड़ता है ये Radiator को, मतलब इंटरनली एक क्लीन करना, एक्सटर्नली एक क्लीन करना। इंटरनली क्लीन करना मतलब वो इंटरनल जो स्केल किया रहता है ना, स्केल बना हुआ रहता है ना, उसको वार्निश डाल के इंटरनली क्लीन कर सकते हैं। और एक्सटर्नल Radiator को क्या रहता है, एक रेड ऑक्साइड पेंट मार के उसको ऊपर फाइनल पेंटिंग, जो भी कलर चाहिए, जो भी स्टैंडर्ड कलर है वो कलर अप्लाई करके एक्सटर्नल का जो स्केल रहेगा, सरफेस रहेगा, उसको क्लीन कर सकते हैं।
अभी हमारा अगला फिटिंग है वो है Silica Gel Breather. ये बहुत इंपॉर्टेंट फिटिंग है और हर Transformer, छोटा Transformer या बड़ा Transformer, ये फिटिंग के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे देखिए, हमारा Transformer में जो कंजर्वेटर Transformer में ऑयल रहेगा और ऑयल लेवल कभी भी वेरी होता रहता है, अप होता है और डाउन होता है। तो ऑयल लेवल वेरी क्यों होता है इसका रीज़न जानेंगे, क्योंकि बाहर का जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर चेंज होने से ऑयल का लेवल भी चेंज हो जाएगा, नहीं तो Transformer का अंदर लोड बढ़ने से, लोड घटने से भी ये ऑयल का लेवल बढ़ेगा और नीचे हो जाएगा। इसमें क्या होता है, मैं यहाँ पर ग्राफिकल इमेज इंटरफेस में लगाया हुआ यहाँ पे देखिए, जब ये ऑयल लेवल डाउन होगा, बाहर का जो बाहर का जो एयर रहता है ना, उसको कंजर्वेटर टैंक का अंदर सक करता है। और जब ये ऑयल लेवल अप होगा, जो Transformer का कंजर्वेटर का अंदर जो एयर रहेगा उसको बाहर पुश करेगा। ये प्रोसेस में क्या होता है, जब भी एयर आपने ड्रॉ करेगा, जब भी कंजर्वेटर टैंक एयर ड्रॉ करेगा, जब ऑयल लेवल डाउन होगा, तब क्या होता है, उसके साथ कंटेमिनेशन आ सकता है। कंटेमिनेशन मतलब एक होता है मॉइस्चर और एक होता है डस्ट। ये दोनों कंटेमिनेशन क्या करता है, आपका Transformer ऑयल के साथ जुड़ जाता है और Transformer ऑयल का इंसुलेशन प्रॉपर्टीज़ को ख़राब कर सकता है। इसलिए इससे क्या होता है, Transformer का लाइफ भी घट सकता है। इसीलिए हम Silica Gel Breather को यूज़ करते हैं ताकि ये मॉइस्चर और डस्ट को दोनों को अरेस्ट करता है। जब भी ये जो अंदर आता है, बाहर से अंदर आता है, तब ये मॉइस्चर और डस्ट को अरेस्ट करता है। Silica Gel Breather का टॉपिक कंटिन्यू करते हुए हम जानेंगे स्ट्रक्चर का बारे में। Silica gel Silica Gel Breather तीन स्ट्रक्चर से रहता है, मतलब एक होता है केसिंग, एक होता है उसमें क्रिस्टल्स और एक होता है oil seal. Silica gel crystal जो रहता है वो मॉइस्चर को ऑब्जर्व करता है और जो ऑयल जो रहेगा नीचे साइड, वो Silica Gel Breather का नीचे साइड, वो क्या करेगा, कोर्स फिल्टर का जैसे ऐड करेगा। मतलब जो डस्ट जो आएगा एनवायरनमेंट में, बाहर का एनवायरनमेंट से जो डस्ट जो अंदर जाएगा उसको वहाँ पे फिल्टर करता है डस्ट को। और Silica gel Silica gel crystal जो रहता है दो कलर में वो बदल सकता है। जब भी Silica जेल ड्राई रहेगा, क्रिस्टल ड्राई रहेगा, तब उसका कलर होता है ब्लू, इसका मतलब है वो हेल्दी है Silica जेल। जब भी Silica gel colour Silica gel moisture mix हो जाएगा Silica जेल में, तो मॉइस्चर के साथ वो चेंज हो जाएगा, तब उसका कलर होता है पिंक होता है, मतलब ये है सैचुरेटेड कंडीशन। तब क्या करना पड़ेगा, इस Silica जेल को हीट करके ड्राई करके ब्लू करना पड़ेगा, नहीं तो इस Silica जेल को बदलना पड़ेगा। अब नया फिटिंग के बारे में जानेंगे। ये है Magnetic Oil Gauge. ये एक डायल टाइप का गेज है, ये ऑयल लेवल इंडिकेट करने के लिए यूज़ होता है। ये बहुत ही लार्ज टाइप का Transformer में दिखाई देता है, क्योंकि जो लार्ज टाइप का Transformer होता है रिलेटिवली ग्राउंड से बहुत बड़ा हाइट में रहता है, ताकि पुराना जो ग्लास ग्लास टाइप का जो ऑयल गेज रहता था वो नहीं दिखता है, क्लियरली नहीं दिखता, क्योंकि उसका ऊपर डस्ट बैठने से, कुछ को कलर चेंज होने से उसको हमने क्लियरली विजिबल नहीं कर पाता है। ये Magnetic Oil Gauge में क्या रहता है, इंडिकेटर रहता है, मतलब ये डायल टाइप इंडिकेटर रहता है। डायल टाइप इंडिकेटर से हम ईजिली का देख सकते हैं कि ऑयल लेवल का कंजर्वेटर के अंदर ऑयल लेवल क्या है। इसका एडवांटेज और एक होता है कि इसमें एनो कॉन्टैक्ट होता है, ताकि उसको हम ऑयल अलार्म के लिए यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो ट्रिप के लिए यूज़ कर सकते हैं, ताकि इसका एडवांटेज है। नहीं तो ग्लास टाइप ग्लास टाइप का जो ऑयल लेवल रहेगा, ऑयल ग्लास, उसमें अलार्म कॉन्टैक्ट नहीं, नो कॉन्टैक्ट नहीं आएगा, वो खाली हम देख सकते हैं, वो भी मिनिमम हाइट से। और क्या होता है इसमें मैग्नेटिक में दो कंपार्टमेंट रहता है, एक कंपार्टमेंट ऑयल अंदर रहता है, एक कंपार्टमेंट बाहर साइड जो दिखता है। ये दोनों कंपार्टमेंट में एक मेटालिक डायफ्राम रहता है, सील रहता है, मतलब ऑयल लीकेज ना हो सके। यहाँ पे मैंने इमेज इनक्लोज किया हूँ Magnetic Oil Gauge का, आप यहाँ पर देखिए इसमें ये सारे जो पार्ट्स है यहाँ पे मिलता है, float, inner shaft, magnetic coupling, outer shaft और जिसको जो इंडिकेटर है इंडिकेटर टाइप। अभी हमारा नया फिटिंग है वो है oil temperature indicator. Oil temperature indicator जो है बड़ा Transformer में दिखता है ताकि छोटा Transformer में नहीं रहता है। Oil temperature indicator में कंसिस्ट रहता है कि एक है बर्डन ट्यूब रहता है पॉइंटर अरेंजमेंट के साथ, मतलब ये ऑयल ऑयल रीडिंग को डायरेक्टली हम देख सकते हैं ग्लास कवर के साथ। यहाँ पे मैंने इमेज इनक्लोज हूँ, यहाँ पे हम ऑयल ऑयल का लेवल जो ऑयल का रीडिंग जो है टेम्परेचर का रीडिंग वो हम डायरेक्टली देख सकते हैं। इसको एक कैसा काम करते हैं वो अभी जानेंगे। इसमें एक, एक इसके एक कैपिलरी ट्यूब दिया जाता है ऑयल ओटीआई के साथ, मतलब एक कैपिलरी इसमें जो कैपिलरी ट्यूब जो रहता है उसमें एक टेम्परेचर सेंसिंग बल्ब को कनेक्ट होता है। ये क्या करता है आर्मर आर्मर्ड कैपिलरी के साथ कम्युनिकेट करता है बर्डन ट्यूब को, ताकि जब भी टेम्परेचर बढ़ेगा उसका अंदर जो मर्क्यूरी रहेगा वो इंक्रीज हो जाएगा, तब इसका पॉइंटर जो है वो चेंज हो जाएगा। इसमें Oil Temperature indicator में दो कॉन्टैक्ट रहता है, एक कॉन्टैक्ट होता है अलार्म के लिए और एक कॉन्टैक्ट होता है ट्रिप के लिए। जनरली ये ओटीआई को हम कहाँ पे हाउसिंग करता है, मतलब फिक्स करता है कि Marshalling Box. मैं पहला फिटिंग में आपने बताया हूँ ये Marshalling Box, ये मार्शलिंग का बॉक्स के अंदर ओटीआई को हम फिक्स करते हैं और इसको Marshalling Box का डोर से हमने ओटीआई का रीडिंग को भी देख। अभी तक हमने चौदह फिटिंग ऑफ Transformer को हम जाना है। अभी जो आता है ऑप्शनल फिटिंग, इसमें ऑप्शनल फिटिंग में होता है repeater OTI, WTI instruments और RTDs, thermosiphon filter, flexible separator, oil level transmitter, on load tap changer. ये इसमें जो मैक्सिमम जो fittings है वो four to twenty milliamps instrumentation पर काम करता है और ऑन लोड टैप चेंजर जो है वो तो टैप वोल्टेज रेशियो को हमने पाने के लिए ऑन लोड टैप चेंजर को यूज़ करते हैं। अगर आपको इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट दीजिए, मैं ज़रूर उसको रिप्लाई करता हूँ, नहीं तो वीडियो भी करके आपको एक लिंक भी देता हूँ। Thank you. ये वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद है। Kindly like, share and subscribe कीजिए। लाइक करने से हमको मोटिवेशन मिल जाएगा, शेयर करने से दूसरे को इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगा, सब्सक्राइब करने से आपको जो है मेरा नेक्स्ट वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। Please help me by liking, sharing and subscribing this video.